कल हमने प्रश्नावली पाँच दशमलव दो खत्म कर लिया था। आज से बच्चों हम सॉल्व करने वाले हैं प्रश्नावली पाँच, प्रश्नावली छः दशमलव एक रेखाएं और कोण, ठीक है। और इसकी हमने कुछ आधारभूत पद और हमने क्या लिखी है, परिभाषाएं लिखी हुई हैं। और इसकी जितनी भी परिभाषाएं, जितने भी नियम हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। और एक तरफ से एक एक नियम, एक एक परिभाषा आप लोग समझते चलिए, तभी ये जो जो प्रश्नावली है पूरी रेखाएं और कोण, तभी आपको पूरी तरह से समझ में आएगी, ठीक है। तो एक भी परिभाषा मिस नहीं करना है। देखिए क्या लिखा है, पहली रेखा है, रेखा खंड, किरण, संरेख बिंदु और असंरेख बिंदु। अब देखिए रेखा होती क्या है। रेखा उसे कहते हैं जिसे हम दोनों तरफ क्या कर सकें, बढ़ा सकें, ठीक है। वो क्या होती है, रेखा होती है। इसे हम रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, इसे हम ए बी करके ऐसे लिखते हैं। अगर हम यहाँ पर बिंदु ए मान दें और इसको बिंदु बी में हम मान दें तो इसे कैसे प्रेजेंट करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे ए और बी, ठीक है। अब ये रेखा खंड क्या होती है, रेखा खंड वह रेखा खंड वह रेखा का टुकड़ा होता है, या लिख सकते हैं वह रेखा जिसके दो अंत बिंदु हों। जैसे हमने इसको ए मान दिया और इसको बी मान दिया। अब देखिए इसके दो अंत बिंदु हैं, मतलब इसके दो अंत बिंदु स्थित हैं, ठीक है। तो उसे हम क्या कहेंगे, रेखा खंड कहेंगे। अब आगे देखिए, अब ये किरण है, तो किरण को हम क्या कहेंगे, किरण को कैसे हम लिखेंगे, किरण उसे कहते हैं जिसका एक अंत बिंदु हो। क्या हो, जिसका एक अंत बिंदु हो, या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं वह किरण या वह रेखा जिसे हम एक ही तरफ बढ़ा सकें, उसे हम क्या कहेंगे, रेखा बोलेंगे, ठीक है। अब संरेख बिंदु क्या होता है, संरेख बिंदु को हम कह सकते हैं वह वह बिंदु, संरेख बिंदु वह बिंदु जो तीन या तीन से अधिक बिंदु हों और एक ही रेखा में स्थित हों। क्या हो, एक ही रेखा में स्थित हों, उन्हें हम क्या कहेंगे, संरेख बिंदु। जैसे हमने ए मान दिया, ये बी मान दिया और ये सी मान दिया। अब देख लो ए बी सी ये तीनों एक ही रेखा में है कि नहीं, तो इन्हें हम कहेंगे संरेख बिंदु, ठीक है। अब असंरेख बिंदु क्या होते हैं, तीन या तीन से अधिक बिंदु जो एक ही रेखा में स्थित ना हो उन्हें हम क्या कहते हैं, असंरेख बिंदु। जैसे ये हो गई ए बी सी और ये हो गया डी। तो देखिए तीन रेखा तो एक ही रेखा में, तीन बिंदु तो एक ही रेखा में है, लेकिन चौथा जो बिंदु है वो एक रेखा में नहीं है, तो इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे असंरेख बिंदु। अब इसकी हम परिभाषा देख लेते हैं, ठीक है। इसकी हम परिभाषा लिख दें। अब देखिए बच्चों, हमने परिभाषाएं लिख दी हैं। देखिए रेखा की क्या परिभाषा है, ज्यामिति में रेखा एक सीध में स्थित बिंदुओं का वह समूह है जिसे दोनों ओर अनंत दूरी तक बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, हमने आपको बताया है कि रेखा कैसी होती है जिसे दोनों तरफ हम बढ़ा सकते हैं। ठीक, अब देखिए रेखाखंड, एक रेखा का वह भाग जिसे दो अंत बिंदु हो रेखाखंड कहलाता है। ये देखिए इसके दो अंत बिंदु हैं, ठीक है, जिसे हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ए बी से, और ऊपर एक लाइन खींची होगी। अब देखिए किरण, रेखा का वह भाग जिसका एक अंत बिंदु हो रे किरण कहलाता है। कौन? केवल एक अंत बिंदु हो, बाकी दूसरी तरफ हम अनंत तक उसको बढ़ा सकते हैं। ठीक है, अब संरेख बिंदु क्या है? यदि तीन या तीन से अधिक बिंदु एक ही रेखा पर स्थित हो तो वे संरेख बिंदु कहलाते हैं। अब देखिए ए बी और सी, देखिए एक ही रेखा में स्थित हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि ए बी सी संरेख बिंदु हैं। अब असंरेख की परिभाषा देख लीजिए। असंरेख बिंदु, यदि तीन या तीन से अधिक बिंदु जो एक रेखा में ना हो असंरेख बिंदु कहलाते हैं। जैसे देखिए ए बी और सी ये तो एक रेखा में है, लेकिन डी एक रेखा में नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से आपके रेखा, रेखाखंड, किरण, संरेख बिंदु और असंरेख बिंदु की परिभाषा समाप्त हो गई। अब हम आगे की परिभाषाएं जो बहुत ही महत्वपूर्ण है उनको हम अब देखते हैं। ठीक है, अब देखिए बच्चों, हम जानेंगे कोण, कोण क्या होता है। ठीक है, तो इस कोण क्या होता है, हम इसकी परिभाषा यह लिख सकते हैं, जब दो किरण एक उभयनिष्ठ बिंदु से चलती हैं तो ये कोण का निर्माण करती ठीक है। ठीक है, तो देखिए ये इसे हम क्या कहेंगे, उभयनिष्ठ बिंदु, दूसरे शब्दों में इसे कहेंगे शीर्ष बिंदु। क्या कहेंगे, शीर्ष बिंदु। ठीक है, और ये दो क्या हैं, दो किरणें हैं। हमने किरणों की परिभाषा बताई है कि जिसके किरणों की परिभाषा क्या थी, जिसका एक अंत बिंदु हो और उसे एक तरफ अनंत रूप से बढ़ाया जा सके, वो किरण कहते हैं। ठीक है, तो ये क्या है, ये किरणें हैं। ठीक, ये क्या है, किरणें हैं, और इनके मध्य, इन दोनों के मध्य बनने वाला जो है उसे हम क्या कहेंगे, कोण कहेंगे। ठीक है, तो इसकी हम परिभाषा लिख लेते हैं। ठीक, अब देखिए हमने कोण की परिभाषा लिख ली है। जब दो किरणें एक ही बिंदु से प्रारंभ होती हैं, देखिए एक ही बिंदु से दो किरणें क्या हो, प्रारंभ होती हैं, तो एक कोण बनाती हैं। ये दोनों आपस में क्या बनाएंगी, मिलकर कोण बनाएंगी। उभयनिष्ठ अंत बिंदु कोण का शीर्ष कहलाता है। तो ये जो उभयनिष्ठ बिंदु है इन दो रेखाओं का, उसे हम क्या कहेंगे, शीर्ष कहेंगे। ठीक है, उसे हम क्या कहेंगे, शीर्ष बिंदु कहेंगे। तथा कोण बनाने वाली किरणें क्या कहलाती हैं, भुजाएं कहलाती हैं। ये जो किरणें हैं इनको हम दूसरे शब्दों में क्या बोल सकते हैं कि ये क्या हैं, ये भुजाएं हैं।
ठीक है, ये कोणों की क्या हैं? भुजाएं हैं। देखिए अब हमने कोण तो पढ़ लिया, कोण क्या है, अब कोण के हम प्रकार पढ़ेंगे। ठीक है, तो इसको हम क्या करते हैं, मेट देते हैं। और आपके कितने प्रकार के कोण हैं जो आपके लिए जरूरी है। कोण तो कई प्रकार के होते हैं, लेकिन जो आपके लिए जरूरी है हम वो पढ़ेंगे। ठीक है, तो लिखेंगे कोणों के प्रकार। क्या लिखेंगे? कोणों के प्रकार। अब देखिए पहला प्रकार क्या है, जो पहला है वो है न्यून कोण। क्या है वो? न्यून कोण, न्यून कोण। ठीक है, अब न्यून कोण क्या होता है? वह कोण, आप गौर से सुनिए, वह कोण जो जीरो डिग्री से बड़ा और नब्बे अंश से कम होता है उसे हम क्या कहते हैं? न्यून कोण। जैसे इसे हम ऐसे बनाएंगे, ठीक है, यहाँ पर जो बनने वाला है एक्स अंश, वो कौन सा है? वो है न्यून कोण। तो जो एक्स का जो मान होगा वो जीरो से तो बड़ा होगा, जीरो अंश से बड़ा होगा और नब्बे अंश से क्या होगा? छोटा होगा। ठीक है, तो पहला आपका हो गया न्यून कोण। अब दूसरा, दूसरा कोण कौन सा है? दूसरा कोण है समकोण। कौन सा? समकोण। अब समकोण तो आप लोग जानते होंगे, जो सीधी सीधी लाइन से बन जाए, मतलब कि जो एल के आकृति का बने, वहां पर बनने वाला जो कोण होता है वो कितने अंश का होता है? नब्बे अंश का। ठीक है, मतलब x की यहाँ पर हम लिख सकते हैं, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? x। इसका मतलब जो x की जो वैल्यू होगी वो कितना होगा? नब्बे अंश के बराबर होगा। ठीक है, अब आता है तीसरे नंबर, अधिक कोण। कौन सा? अधिक कोण। तो हम लिख देंगे अधिक कोण। अब अधिक कोण नाम से ही देखिए पता चल रहा है, नाम से ही पता चल रहा है जो नब्बे अंश से क्या हो, नब्बे अंश से अधिक हो। यहाँ पर बनता सीधे नब्बे अंश और ये नब्बे अंश से क्या हो गया? अधिक हो गया। ठीक है, दोबारा सुनिए, अधिक कोण किसे कहेंगे? जो नब्बे अंश से अधिक हो लेकिन एक सौ अस्सी अंश से कम हो, उसे हम अधिक कोण कहेंगे। ठीक है, मतलब x की जो वैल्यू होगी वो नब्बे अंश से तो अधिक होगी, नब्बे अंश से अधिक होगी लेकिन एक सौ अस्सी अंश से कम होगी। ठीक है, अब देखिए चौथा, चौथा क्या है? चौथा है ऋजु कोण। कौन सा? ऋजु कोण। दूसरे शब्दों में और हम क्या बोल सकते हैं? सरल कोण। क्या बोलेंगे? सरल कोण। अब ये कैसा होता है ये आप भी समझ लीजिए।
एक सीध रेखा में, जो एक सीधी रेखा में ऐसे कोण बन जाए उसे हम क्या कहेंगे, क्या कहेंगे? सरल कोण या ऋजु कोण। यहाँ पर हमने क्या नाम दे दिया, एक्स अंश। अब एक्स अंश जो, जो एक्स की जो वैल्यू होती है वो कितना होता है, 180 अंश के बराबर होता है। ठीक है, अब देखिए पांचवा, पांचवा कौन सा है? जो पांचवा कोण है वो है प्रतिवर्ती कोण। कौन सा? प्रतिवर्ती कोण। अब प्रतिवर्ती कोण कौन सा होता है? प्रतिवर्ती कोण बनता है कैसा? प्रतिवर्ती ऐसा कोण बनता है, ऐसा, ठीक, बाहर की ओर जो कोण बना हुआ, अंदर की ओर नहीं, जो बाहर की ओर कोण बना हुआ है, मतलब कि वह कोण यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, एक्स अंश। एक्स अंश का जो मान होगा वो कितना होगा, वो देखिए 180 से तो ज़्यादा है, मतलब एक्स का अंश का जो मान होगा वो 180 अंश से अधिक होगा और 360 अंश से कम होगा। ठीक है, अब एक बात और समझ लीजिए, प्रतिवर्ती कोण जब भी निकालने के लिए कहे तो हम क्या करेंगे, 360 से जो भी हम मान निकालेंगे, किसी का भी हम प्रतिवर्ती कोण निकालेंगे तो हम 360 अंश से घटा देंगे, हमारा प्रतिवर्ती कोण निकल आएगा। ठीक है, नहीं समझ पाए जब हम क्वेश्चन करवाएंगे तो आप आसानी से समझ पाएंगे। ठीक है, तो कोणों के प्रकार आपके क्या हो गए, आपके जान चुके हैं। अब आगे देखते हैं अगली परिभाषाएं क्या हैं। अब देखिए आगे हम जानते हैं आसन्न कोण और कोणों का रैखिक युग्म क्या है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको देखिए, यहाँ पर चित्र आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर एक उभयनिष्ठ बिंदु है, इन तीनों किरणों का एक उभयनिष्ठ बिंदु है और इन दो जो किरणें हैं ए बी और बी सी, इनका एक उभयनिष्ठ किरण है। जब कभी भी आप कोण लिखेंगे, जैसे मान लो ये हमारा हमारा कोण कोण एक है और ये कोण दो है, ठीक है, तो इसको आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, आप यही कहेंगे ना कोण ए बी डी, ऐसे लिखेंगे। कैसे लिखेंगे, कोण A B D, A B D. देखिए जिस चीज जिस कोण को हम रिप्रेजेंट करेंगे वो बीच में रहेगा। ठीक है, फिर क्या लिखेंगे, प्लस इस कोण को भी हम लिखेंगे, या प्लस आप नहीं कह सकते तो ऐसे लिखिए डी बी सी या सी बी डी, ऐसे कह सकते हैं। ऐसे कहेंगे कोण डी बी सी। तो देखिए हर उसमें ये बी डी डी बी ये जो किरण है ये उभयनिष्ठाई है ना, मतलब कॉमन है। तो इसका मतलब इससे आपको परिभाषा इसकी अब क्या हो जाएगी, दो कोण। अब देखिए ये दोनों कोण एक दूसरे के जो दोनों कोण हैं ये क्या होंगे, आसन्न कोण कहलाएंगे। कौन से, कोण एक और कोण दो आसन्न कोण कहलाएंगे। कब आसन्न कोण कहलाएंगे, देखिए दो कोण, यहाँ पर परिभाषा लिख रहे हैं, दो कोण आसन्न कोण, आस-, आसन्न कोण कहलाते हैं, कहलाते हैं जब, जब उनमें, जब उनमें एक उभयनिष्ठ बिंदु हो, उनमें एक उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ बिंदु हो, ठीक है। उभयनिष्ठ एक क्या होना चाहिए, बिंदु होना चाहिए, उभयनिष्ठ बिंदु हो और उभयनिष्ठ रेखा हो, एक उभयनिष्ठ रेखा हो, एक उभयनिष्ठ रेखा हो, और क्या होना चाहिए, उभयनिष्ठ के, उभयनिष्ठ के इधर उधर मतलब अगल बगल दो रेखाएं होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे उभयनिष्ठ के, उभयनिष्ठ रेखा के, ठीक है, उभयनिष्ठ रेखा के या किरण हम बोल सकते हैं, ठीक है, उभयनिष्ठ किरण हो। यहाँ पर हम क्या बोल देंगे, वैसे किरण रेखा दोनों एक ही जैसा है, यहाँ पर हम रेखा ही लिखेंगे, यहाँ पर हम रेखा ही लिखेंगे, ठीक है, या भुजा लिखेंगे। यहाँ पर सबसे अच्छा रहेगा हम यहाँ पर क्या लिखें, भुजा, भुजा हो, ठीक, सबसे ठीक रहेगा भुजा। एक उभयनिष्ठ भुजा हो, उभयनिष्ठ भुजा के, उभयनिष्ठ भुजा, उभयनिष्ठ भुजा के इधर उधर, इधर उधर एक एक, एक एक भुजाएं हों, क्या हों, भुजाएं हों, ठीक है। ये इसकी परिभाषा हो गई। अब दोबारा समझ लीजिए, उभयनिष्ठ, देखिए आसन्न कोण होने के लिए सबसे जरूरी है कि एक उभयनिष्ठ बिंदु होना चाहिए और उसके बाद एक उभयनिष्ठ रेखा होना चाहिए। उभयनिष्ठ रेखा के इधर उधर दो भुजाएं होनी चाहिए, तब वो क्या कहलाएगा कोण उभय, वो क्या कहलाएगा, आसन्न कोण कहलाएंगे। अब ये दोनों कोण जो हैं क्या कहलाएंगे, आसन्न कोण कहलाएंगे। ठीक है, अब देखिए कोणों का रैखिक युग्म। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी देखिए कोण बन रहा और यहाँ पर भी देखिए कोण बन रहा, और एक इनका जो क्या है, देखिए इसको हम क्या नाम दे देंगे, इसको हम नाम दे देंगे बिंदु ओ नाम दे सकते हैं। ठीक है, अब देखिए जो बिंदु, ये बिंदु ओ है, ये ए ओ और ओ बी और ओ सी तीनों का क्या है, उभयनिष्ठ बिंदु है कि नहीं, बिल्कुल है। ठीक, अब ये जो कोण बना हुआ है, कोण एक और कोण दो, इन दोनों कोणों का एक क्या है, उभयनिष्ठ रेखा है। रेखा के इधर उधर दो, या हम बोल सकते हैं भुजाएं, एक क्या है, उभयनिष्ठ भुजा है, भुजा के इधर उधर दो भुजाएं हैं। तो बताइए ये उभयनिष्ठ हुए कि नहीं हुए? बिल्कुल हुए, लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन है कि यहाँ पर दोनों कोणों का योग 180 नहीं हो रहा था, और यहाँ पर जो बनने वाला टोटल कोण है, ये कोण कितना होता है, 180 अंश होता है। तो यहाँ से ये परिभाषा निकल के आई, जब कभी दो आसन्न कोणों का योग 180 अंश हो तो वो कोणों का रैखिक युग्म कहलाता है। ठीक है, ये परिभाषा हम लिखेंगे, जब दो आसन्न कोणों का, आसन्न कोणों का योग, कोणों का योग 180 अंश हो तो, हो तो वहां पर, वहां पर रैखिक युग्म क्या होगा, रैखिक युग्म होता है। ठीक है, रैखिक युग्म कहलाता है, हम लिख सकते हैं रैखिक युग्म कहलाता है, कहलाता है। ठीक है, तो आप आसन्न कोण और कोणों का रैखिक युग्म समझ चुके हैं। अब आगे देखते हैं। देखिए बच्चों, अब हम जानेंगे शीर्षाभिमुख कोण के बारे में। शीर्षाभिमुख कोण क्या होता है? जब दो सीधी रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं तो आमने सामने बनने वाले कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ठीक है, तो ये हम परिभाषा लिखेंगे। क्या परिभाषा है? जब दो सीधी रेखाएं, जब दो सीधी रेखाएं, सीधी रेखाएं एक दूसरे को, एक दूसरे को एक बिंदु पर लिख सकते हैं या सीधे लिख सकते हैं, एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं। प्रतिच्छेद, प्रतिच्छेद मतलब एक दूसरे को क्रॉस करती हैं, ठीक है, प्रतिच्छेद करती हैं, करती हैं तो उनके द्वारा, किनके, सीधी रेखाओं के, ठीक है, रेखाएं उनके द्वारा बनने वाले कोण, बनने वाले कोण एक दूसरे के क्या है, आमने सामने वाले, ठीक है, बनने वाले कोण आमने सामने के, बनने वाले आमने सामने के कोण, ऐसे लिख सकते हैं, बनने वाले आमने सामने के कोण, सामने के कोण एक दूसरे के, एक दूसरे के क्या कहें, कहलाएंगे, शीर्षाभिमुख कोण, शीर्षाभिमुख, शीर्षाभिमुख कोण कहलाते हैं, कहलाते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक जानकारी हम आपको और देते हैं, जैसे इसको हम क्या नाम दे दें, एक, इसको क्या नाम हम दे दें, दो, तीन, चार, ठीक है। अब ये आमने सामने जो कोण होते हैं वे एक दूसरे के क्या होते हैं, बराबर भी होते हैं। इसका मतलब लिख सकते हैं कोण एक बराबर कोण किसके बराबर होगा, तीन, और क्या होगा, कोण दो बराबर होगा कोण चार के, ठीक है। इसे हम आपको सिद्ध करके भी बताएंगे कि आमने सामने के कोण कैसे बराबर होते हैं, ठीक है। देखिए अब हम, हमने शीर्षाभिमुख कोण के बारे में जान लिया, अब हम जानेंगे प्रतिच्छेदी रेखाएं, ठीक। प्रतिच्छेदी रेखाएं, अप्रतिच्छेदी रेखाएं क्या होती हैं, ठीक है। तो जानते हैं प्रतिच्छेदी रेखाएं किन्हें कहेंगे, तो नाम से ही पता चल रहा है प्रतिच्छेदी रेखाएं। क्या नाम हेडिंग डालेंगे, प्रतिच्छेदी रेखाएं। इन सभी परिभाषाओं को आप अपने फेयर में लिखते चले क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट परिभाषाएं हैं, ठीक है। तो देखिए प्रतिच्छेदी रेखा क्या कहेंगे, जब दो रेखाएं एक दूसरे को क्या कर दें, कहीं पर भी प्रतिच्छेद कर दें, तो उन रेखाओं को हम क्या कहेंगे, प्रतिच्छेदी रेखाएं बोल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इनकी परिभाषा क्या लिखेंगे, जब दो, जब दो रेखाएं एक दूसरे को, एक दूसरे को, जब दो रेखाएं एक दूसरे को किसी बिंदु पर, किसी बिंदु पर प्रतिच्छेद करें, प्रतिच्छेद करती हैं, करती हैं तो हम कह सकते हैं, हम कह सकते हैं, कह सकते हैं कि ये दोनों रेखाएं, ये दोनों रेखाएं प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं। ठीक है, क्या लिखेंगे? प्रतिच्छेदी। एक मिनट, क्या लिखेंगे? प्रतिच्छेदी। ठीक है, प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं, प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं। ठीक है, अब दूसरी हेडिंग क्या होगी? अप्रतिच्छेदी रेखाएं। अब नाम से ही पता चल गया होगा कि अप्रतिच्छेदी रेखाएं क्या होती हैं। अप्रतिच्छेदी रेखाएं, तो ऐसी रेखाएं अप्रतिच्छेदी रेखाएं, या हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं समांतर रेखाएं। कैसी रेखाएं? समांतर रेखाएं। ठीक है, तो ऐसी रेखा होनी चाहिए जो दो रेखाएं हों लेकिन एक दूसरे को कहीं पर भी ना काटें, मतलब कि हम अनंत तक भी उन्हें क्या करते जाएं, बढ़ाते जाएं, तब भी ये एक दूसरे को ना क्रॉस करें। अब देखिए, ए और बी को चाहे जहां तक बढ़ाइए, सी और डी को चाहे जहां तक बढ़ाइए, ये कहीं पर एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेंगे। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं जब दो रेखाएं, जब दो रेखाएं एक दूसरे को, एक दूसरे को अनंत तक बढ़ाने पर, अनंत तक बढ़ाने पर, बढ़ाने पर कहीं भी ना न कहीं भी, कहीं भी प्रतिच्छेद ना करें, प्रति क्या लिखेंगे, प्रतिच्छेद ना करें, ना करें तो वे रेखाएं, वे रेखाएं समांतर रेखाएं कहलाती हैं। समांतर रेखाएं कहलाती हैं। ठीक है, तो प्यारे बच्चों आज की जितनी भी इम्पोर्टेंट परिभाषाएं थी वो हमने करवा दिया है। ठीक है, ये क्या थी, ये आपके क्या थे, ये Besic चीज थी, ये आपकी क्या थी, Besic चीज थी जो हमने आपको करवा दिया। ठीक है, और इनके बिना आप रेखाएं और कोण की जितने भी क्वेश्चन हैं उन्हें आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे, इसलिए इन जितनी भी परिभाषाएं इनके बारे में आप लोग जान लीजिए, पढ़ लीजिए। ठीक है, तो कल से हम शुरू करेंगे प्रश्नावली 6.1 के क्वेश्चन। जितने भी क्वेश्चन हम सारे क्वेश्चन हम आपको एक एक करके सॉल्व करवाएंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही दोस्तों।